नमस्कार शिक्षार्थियों, मैं डॉक्टर किरण लता डंगवाल, शिक्षा शास्त्र विभाग, लखनऊ विश्वविद्यालय, लखनऊ से NIOS स्टूडियो में आपका स्वागत करती हूँ। आज हम कोर्स कोड 509 के अंतर्गत आपसे चर्चा करेंगे समाजशास्त्र में समाजशास्त्रियों द्वारा अपनाए जाने वाले उपागम और विधियाँ। सामाजिक विज्ञान मानव समाज का अध्ययन करने वाली शैक्षिक विधा है। प्राकृतिक विज्ञानों में अन्य विषयों का एक सामूहिक नाम है सामाजिक विज्ञान। इसमें नृविज्ञान, पुरातत्व, अर्थशास्त्र, भूगोल, इतिहास, विधि, भाषा विज्ञान, राजनीति शास्त्र, समाजशास्त्र, अंतर्राष्ट्रीय अध्ययन और संचार आदि विषय सम्मिलित होते हैं। लेकिन जब हम प्राथमिक स्तर की बात करते हैं या निम्न स्तर की बात करते हैं तो उसमें हम सामान्यतया इन चार विषयों को सम्मिलित करते हैं, जैसे इतिहास, राजनीति विज्ञान, अर्थशास्त्र और भूगोल। सामाजिक विज्ञान का शिक्षण अधिगम कई कारणों से महत्वपूर्ण है। ये बच्चों को इस योग्य बनाता है कि वे उस समाज को समझें जिसमें वे रहते हैं और सीखें कि समाज की संरचना, शासन एवं प्रबंध कैसे होता है, और ये भी समझें कि कौन से कारक समाज को उन अनेक तरीकों से बदलते हैं और अनुप्रेषित करते हैं। सामाजिक विज्ञान के अध्ययन द्वारा भारतीय संविधान में प्रतिष्ठित मूल्यों जैसे न्याय, स्वतंत्रता, समानता, भाईचारा, एकता और राष्ट्रीय एकीकरण से अवगत होते हैं और एक समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष और लोकतांत्रिक समाज निर्माण के महत्व को समझ सकें। सामाजिक विज्ञान की विषय वस्तु, भाषा तथा भावों के अध्ययन में स्पष्टता होनी चाहिए। अतः सामाजिक विज्ञान के अध्ययन के समय विषय वस्तु के आधार पर शिक्षण उपागम व विधियों का प्रयोग किया जाता है। शिक्षण प्रक्रिया सहभागिता तथा परिचर्चा पर आधारित होनी चाहिए। उदाहरण के लिए कथावाचन, चित्रकला, नृत्य, गायन तथा संगीत पठन पाठन प्रक्रिया के अंग होने चाहिए। सामाजिक विज्ञान के अध्ययन द्वारा भारतीय संविधान में प्रतिष्ठित मूल्यों जैसे न्याय, स्वतंत्रता, समानता, भाईचारा, एकता और राष्ट्रीय एकीकरण से अवगत होते हैं और एक समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष और लोकतांत्रिक समाज का निर्माण के महत्व को समझ सकते हैं। तो अगर हम एक तरह से बात करें कि सामाजिक विज्ञान शिक्षण के उद्देश्य क्या होते हैं, तो इनकी उपागम और विधियाँ समझने से पूर्व ये समझना अति आवश्यक है कि सामाजिक विज्ञान शिक्षण के उद्देश्य क्या होते हैं। मानव जाति और अन्य जीवों के निवास के रूप में पृथ्वी की अवधारणा का विकास करना। और दूसरा उद्देश्य है कि वैश्विक संदर्भ में अपने क्षेत्र, प्रदेश और देश का अध्ययन करने के लिए विद्यार्थियों को प्रेरित करना। विश्व के अन्य भागों में समकालीन विकास के संदर्भ में विद्यार्थी को भारत के अतीत के अध्ययन के लिए प्रेरित करना। सामाजिक और राजनैतिक संस्थाओं के कार्यों और सक्रियता तथा राष्ट्र की प्रक्रियाओं से इस विद्यार्थियों को अवगत कराना। तो चलिए अब आपसे बात करते हैं कि समाजशास्त्र में समाजशास्त्रियों द्वारा अपनाए जाने वाले उपागम कौन-कौन से हैं। समय के साथ-साथ पढ़ाने के तरीके भी बदले हैं और धीरे-धीरे सामाजिक विज्ञान का जो विषय है वो भी विस्तृत होता चला गया है। समाज विज्ञान का अध्ययन करने के लिए सामाजिक वैज्ञानिकों द्वारा उपयोग की जाने वाली कोई एक विधि या उपागम नहीं है, बल्कि समाजशास्त्री समाज का अध्ययन करने के लिए कई तरीकों का उपयोग करते हैं और प्रत्येक विधि की अपनी एक शक्ति और सीमा होती है। तो चलिए आज बात करते हैं हम समाजशास्त्र के अध्यापन की विभिन्न उपागम और विधियों के बारे में। तो सबसे पहले बात करते हैं सामाजिक विज्ञान का ऐतिहासिक उपागम। ऐतिहासिक पद्धति का अर्थ है समकालीन सामाजिक जीवन की उत्पत्ति या पूर्वजों को खोजने और इस प्रकार अपनी प्रकृति और कार्य को समझने के उद्देश्य से पिछले समाजों की घटनाओं, प्रक्रियाओं और संस्थाओं का अध्ययन। समाज का अध्ययन करने के लिए ऑगस्ट कॉम्टे, हर्बर्ट स्पेंसर और कार्ल मार्क्स जैसे समाजशास्त्रियों ने इस विधि का उपयोग किया। ऐतिहासिक समाजशास्त्र भूत के साथ-साथ आधुनिक के अतीत के समाजों की उत्पत्ति का अध्ययन करता है और हमारे वर्तमान जीवन के बारे में स्पष्टीकरण ढूंढता है। इसके बाद तुलनात्मक उपागम। तुलनात्मक उपागम अनावश्यक कारकों को खत्म करने और आवश्यक कारकों तक पहुँचने के लिए सामाजिक घटना पर तार्किक सिद्धांतों का उपयोग करता है। समाजशास्त्र के क्षेत्र में तुलनात्मक उपागम चयन, तुलना की प्रक्रिया से पिछले या वर्तमान समाजों और सामाजिक संस्थानों का अध्ययन करता है। तुलना समकालीन समाजों के बीच की जाती है, जिसमें आम ऐतिहासिक, राजनैतिक और और भी अन्य अन्य विशेषताएं होती हैं। समाजशास्त्री उन मामलों की जांच करके कारण संबंध स्थापित करते हैं जिनमें दो या दो से अधिक घटनाएं एक साथ उपस्थित या अनुपस्थित होती हैं।
इस प्रकार सामाजिक विज्ञान के क्षेत्र में तुलनात्मक विधि से पता चलता है कि कुछ सामाजिक घटनाएँ अक्सर एक दूसरे के साथ कैसे जुड़ी होती हैं। डर्कहैम, मैक्स वेबर और कई अन्य समाजशास्त्रियों ने सामाजिक घटना का अध्ययन करने के लिए अक्सर इस उपागम का उपयोग किया। अब बात करते हैं कार्यात्मक उपागम की। कार्यात्मकवादी उपागम विकासवादी पद्धति के विरुद्ध प्रतिक्रिया का परिणाम है। यह दृष्टिकोण या उपागम इस धारणा पर आधारित है कि एक प्रणाली कई घटकों पर आधारित होती है और प्रक्रिया का प्रत्येक भाग प्रणाली के अन्य हिस्सों से संबंधित है और प्रणाली के एक हिस्से के कार्य को प्रणाली के अन्य हिस्सों के कार्यों से के संबंध में समझा जाता है। इसी तरह समाज एक प्रणाली है तो इसके घटक या कई अन्य भाग होते हैं, जैसे धर्म, अर्थव्यवस्था, राजनीति आदि। जब कोई समाज को कार्यवादी दृष्टिकोण से पढ़ता है तो उसे समाज के कुछ हिस्सों के सापेक्ष कार्यों के संबंध में समाज को समझना पड़ता है, जैसे धर्म, अर्थव्यवस्था, राजनीति आदि। ऑगस्ट काम्टे और हर्बर्ट स्पेंसर ने सामाजिक प्रकार्य के आधार पर समाज के अध्ययन की नींव रखी। सामाजिक घटना का अध्ययन करने में इस विधि का उपयोग करने में डर्कहैम सर्वोपरि थे। रेडक्लिफ, ब्राउन और मलिनोवस्की जैसे समाजशास्त्रियों ने सामाजिक घटना का अध्ययन करने में इस दृष्टिकोण की सबसे अधिक प्रशंसा भी की। इसके पश्चात आता है सांख्यिकी उपागम। सांख्यिकी उपागम यानी सत्रहवीं शताब्दी से सामाजिक दृष्टिकोण के अध्ययन में सांख्यिकी उपागम का उपयोग किया गया और इस उपागम का उपयोग मात्रात्मक और उद्देश्यपूर्ण तरीकों से सामाजिक घटनाओं का अध्ययन करने के लिए किया जाता है, जैसे कि जन्म और मृत्यु, तलाक, अपराध, प्रवासन, आर्थिक स्थिति, जनमत इत्यादि से संबंधित सामाजिक मुद्दों को इस दृष्टिकोण के माध्यम से अच्छी तरह से अध्ययन किया जा सकता है। सामाजिक दृष्टिकोण के विभिन्न पहलुओं के बीच संबंधों की व्याख्या करने के लिए यह उपागम सबसे अधिक उपयोग में लाया जाता है। अधिकांश सामाजिक आंकड़े गुणात्मक होते हैं, लेकिन फिर भी समाजशास्त्री इस तरह के आंकड़ों को सांख्यिकी पद्धति के सार्थक उपयोग से मात्रात्मक और उद्देश्यपूर्ण बनाने के लिए अपना सर्वश्रेष्ठ प्रयास कर रहे हैं। गिडिंग्स और अन्य कई समाजशास्त्रियों ने सामाजिक शोध करने में इस दृष्टिकोण के उपयोग पर बल दिया है।
और अगर हम देखें तो ये जितने उपागम की अभी तक हमने चर्चा की, इन उपागमों या दृष्टिकोणों के अतिरिक्त केस स्टडी उपागम, विकासवादी उपागम इत्यादि जैसे और भी अन्य दृष्टिकोण हैं जो सामाजिक घटनाओं का अध्ययन करने में बहुत अधिक उपयोग में आते हैं। अभी तक हमने उपागम की चर्चा की, अब बात करते हैं कि सामाजिक विज्ञान की शिक्षण विधियाँ कौन-कौन सी होती हैं। सामाजिक विज्ञान में ज्ञान और कौशल का अर्जन परस्पर संवाद में होता है। सामाजिक विज्ञान में कक्षा, पाठ्य पुस्तकों की विषय वस्तु, दैनिक जीवन के अनुभवों के मध्य तालमेल स्थापित करने का प्रयास किया जाता है। और जब हम सामाजिक विज्ञान की शिक्षण विधियों की बात करते हैं तो इसमें दो तरह की शिक्षण विधियाँ होती हैं। पहली होती है शिक्षक केंद्रित सामाजिक विज्ञान की शिक्षण विधियाँ और दूसरी विद्यार्थी केंद्रित सामाजिक शिक्षण की विधियाँ। तो पहले चर्चा करते हैं शिक्षक केंद्रित सामाजिक विज्ञान की शिक्षण विधियाँ। अब देखिए, शिक्षण जो शिक्षक केंद्रित सामाजिक विज्ञान की शिक्षण विधियाँ होती हैं, सामान्यतः हम उनको तीन भागों में विभाजित करते हैं। तीन तरह की विधियाँ हैं जो बहुत प्रचलित हैं, जैसे कि व्याख्यान विधि, निदर्शन विधि और प्रश्नोत्तर विधि। तो सबसे पहले बातचीत करेंगे हम व्याख्यान विधि की। सामाजिक अध्ययन का विषय पढ़ाते समय अध्यापक सामान्यतया व्याख्यान विधि का सर्वाधिक उपयोग करते हैं और व्याख्यान विधि मुख्य का मुख्य उद्देश्य ज्ञान को विद्यार्थी तक पहुंचाना और सूचना देना होता है। इस विधि में अध्यापक उचित स्वर व गति में पाठ्य वस्तु को मौखिक कथनों के माध्यम से व्यक्त करते हैं और विद्यार्थी उनको ध्यानपूर्वक सुनते हैं और बीच-बीच में अध्यापक विद्यार्थियों का ध्यान केंद्रित करने के लिए प्रश्न भी करता है। व्याख्यान विधि समस्त शिक्षण विधियों में सबसे पुरानी, सबसे प्राचीन और सरल विधि है और यह विधि प्राचीन काल में गुरुकुल से लेकर वर्तमान समय तक में सर्वाधिक प्रयोग में लाई जाती है। व्याख्यान को सुनकर ही छात्र सामाजिक अध्ययन के विभिन्न विषयों की ओर आकृष्ट होते हैं तथा सूचना के विभिन्न अंशों को मिलाकर उन्हें समन्वित रूप से प्रस्तुत करने के लिए अध्यापक व्याख्यान का प्रयोग करते हैं। और जब हम व्याख्यान विधि की बात करते हैं तो इसके दो भाग होते हैं, एक होता है नियोजन और दूसरा प्रस्तुति। जब हम नियोजन की बात करते हैं तो नियोजन यानी कि उसकी व्याख्यान को कक्षा में प्रस्तुत करने से पूर्व जो भी हम एक प्लानिंग करते हैं वो नियोजन के अंतर्गत आता है और दूसरा भाग है प्रस्तुति। अब जैसा कि हम चित्र में देख सकते हैं कि जब हम प्रस्तुति करते हैं तो प्रस्तुति को भी हम तीन भागों में, तीन हिस्सों में विभाजित करते हैं। पहला होता है प्रस्तावना, फिर उस विषय वस्तु का व्याख्यान के द्वारा विकास करना और तीसरा समाहार यानी उसको, उसका एक सारांश रूप में प्रस्तुत करना।
इसके पश्चात जो बहुत प्रचलित विधि है शिक्षक केंद्रित, वो है निदर्शन विधि। निदर्शन में किसी भी कार्य विषय से संबंधित कौशलों को चित्रित करने की कला या दिखाने या प्रदर्शित करने की क्रिया या भाव का ये दूसरा नाम है। निदर्शन की तकनीक का प्रयोग कर प्रस्तुतिकरण, विश्लेषण और संश्लेषण किया जाता है। कभी-कभी विचारों, अभिवृत्तियों, प्रक्रम और इंद्रिय ग्रह जो मूर्त स्वरूप का भी सचेतन रूप से निर्देशन किया जाता है और ऐसा करते समय छात्र की भूमिका सूचना और कौशलों के प्रेक्षक के होती है। विद्यालयों में अध्यापक सामाजिक अध्ययन का विषय पढ़ाते समय इस तकनीक का विशेष रूप से प्रयोग तभी करते हैं जब वह कौशलों के विकास से संबंधित कोई बात करना चाहते हैं। उदाहरण स्वरूप उन्हें भूगोल पढ़ाते समय जैसे मानचित्र को कैसे खींचा जाए या इसके विषय में बात करनी है कि किसी राज इतिहास में कि किसी राजा के साम्राज्य को अगर उन्हें मानचित्र पर चित्रित करना है तो उसका चित्रण कैसे किया जाए, तो ये सबसे अच्छा निदर्शन विधि के द्वारा प्रस्तुत किया जा सकता है। तो इस प्रकार के कई और उदाहरण हैं जो कि सामाजिक विज्ञान के विषयों को पढ़ाते समय इस विधि का बहुत अच्छा प्रयोग किया जा सकता है। इसके पश्चात शिक्षक केंद्रित जो विधि की हम बात करेंगे वो है प्रश्नोत्तर विधि। प्रश्न और या प्रश्नोत्तर हम कह लें तो ये एक युक्ति है, फिर भी सुकरात ने प्रश्नोत्तर को एक विधि के रूप में प्रयोग करके इसे अधिक महत्व प्रदान किया। इसी वजह से इसको सुकराती विधि भी कहते हैं। इसमें प्रश्नकर्ता से ही प्रश्न किए जाते हैं और उसके उत्तरों के आधार पर उसी से प्रश्न करते करते अपेक्षित उत्तर को निकलवाया जाता है। तो अभी तक हमने चर्चा की कि शिक्षक केंद्रित सामाजिक विज्ञान की कौन-कौन सी शिक्षण विधियां हैं। अब आते हैं हम कि विद्यार्थी केंद्रित सामाजिक विज्ञान की शिक्षण विधियां। पर अगर हम बॉलवर्क्स के अनुसार देखें तो उपागम या पद्धति का संबंध छात्र की सृजनात्मक शक्ति, आत्मधारणा, विद्यालय के प्रति अभिवृत्ति और जिज्ञासा से होता है। इसमें शैक्षणिक पर्यावरण की सृष्टि का श्रेय शिक्षार्थियों को होता है तथा इसमें अध्यापक का हस्तक्षेप कम से कम रहता है। इसमें विद्यार्थी स्वतंत्र रूप से या कह सकते हैं कि कुछ अन्य छात्रों के साथ मिलकर अपने कार्य को करते हैं। इसमें विद्यार्थी की भूमिका अधिक महत्वपूर्ण मानी जाती है, लेकिन फिर भी इनमें शैक्षणिक क्रियाओं की योजना और रचना का कार्य जो करता है वो अध्यापक करता है।
तो अब अगर हम विभाजित करें कि जो विद्यार्थी केंद्रित सामाजिक विज्ञान की शिक्षण विधियाँ हैं वो दो तरह की होती हैं। एक होती हैं व्यक्तिमूलक, जिसको कि हम इंडिविजुअलिस्टिक भी कह सकते हैं कि व्यक्तिमूलक शिक्षण, और दूसरा समूह समूहोन्मुखी शिक्षण। तो पहले बात करते हैं कि विद्यार्थी केंद्रित सामाजिक विज्ञान की जो शिक्षण विधियां हैं उसमें व्यक्तिमूलक शिक्षण विधियां कौन सी होती हैं। जब हम व्यक्तिगत शिक्षण से अभिप्राय की बात करते हैं तो ये उस अधिगम प्रक्रम से इसका अर्थ होता है जिसमें शिक्षार्थी अपनी आयु, अभिक्षमता, रुचि और योग्यता के अनुसार सीखता है। अब देखिए कि व्यक्तिमूलक जो शिक्षण विधियां होती हैं वो कौन-कौन सी होती हैं, जैसे योजना विधि, कंप्यूटर चालित विधि, परियोजना विधि और दत्त कार्य। तो सबसे पहले बात करेंगे कि योजना विधि। योजना शिक्षा पद्धति में इस बात पर बल दिया जाता है कि व्यवहार का अधिगम तभी संभव है जब उसको तत्काल पुनर्बलन दिया जाए। इसलिए पुनर्बलन संबंधी प्रासंगिक सामग्री भी विषय वस्तु में सम्मिलित करना चाहिए, ताकि पूछे गए प्रश्नों के सही उत्तर देने पर उत्तरदाता शिक्षार्थी को तुरंत शाबाशी दे सके और जिन प्रश्नों के उत्तर ठीक से न हो उसे नजर उसे नज़रअंदाज किया जा सके। योजनाबद्ध शिक्षण की दो शैलियाँ होती हैं, जैसे एक रेखीय शैली और दूसरा शाखीय शैली। अगर हम योजना विधि के विभिन्न पदों की बात करें तो इसमें सबसे पहले क्या होता है कि हम एक परिस्थिति को उत्पन्न करते हैं। शिक्षक बालकों से विचार विमर्श करके ऐसी परिस्थितियाँ उत्पन्न करता है कि उनकी किसी विशेष कार्य में रुचि जागृत हो सके और उससे संबंधित समस्या का समाधान करने के लिए वो तत्पर हो जाता है। उसके पश्चात योजना का चयन किया जाता है द्वितीय चरण में कि समस्या के समाधान के लिए बालक विभिन्न प्रकार की योजना प्रस्तुत करते हैं और शिक्षक उन योजनाओं के गुण दोषों का विवेचन करके उन्हें ऐसी योजना को चुनने में सहायता देते हैं जो सर्वोत्तम तथा समस्त बालकों को मान्य तथा सर्वाधिक महत्व की होती हैं। उसके पास उसके पश्चात उद्देश्य निरूपण। शिक्षक छात्रों की रुचि और आवश्यकता और उनकी योग्यताओं को ध्यान में रखकर लक्ष्यों का निर्धारण कर आवश्यक निर्देश और सुझाव प्रस्तुत करता है। और इसके पश्चात योजना का जो कार्यक्रम है उसको बनाना कि निर्धारित लक्ष्यों की प्राप्ति के लिए विभिन्न साधनों पर विचार विमर्श किया जाता है और साथ ही उनका तुलनात्मक अध्ययन करके उपयुक्त कार्यक्रम का चयन किया जाता है।
तो इस प्रकार से अगर हम योजना विधि के गुणों की बात करें कि क्या अच्छाइयाँ होती हैं इसमें, तो योजना वैयक्तिक और सामूहिक दोनों प्रकार की हो सकती है। इसमें बालक के आत्मविश्वास, धैर्य और ज्ञान आदि गुणों का विकास होता है। इसके साथ साथ सामाजिक गुणों का विकास करना हो तो भी यह विधि बहुत लाभकारी होती है। विभिन्न विषयों में समन्वय स्थापित किया जाता है। स्वाध्याय की आदत का विकास होता है, रचनात्मक प्रवृत्ति का विकास होता है और व्यवहारिक जीवन में शिक्षा स्वतः प्राप्त कर सकता है बालक। क्रियात्मक विधि पर इसमें बल दिया जाता है। प्रत्येक छात्र अपनी क्षमता के अनुसार कार्य करता है। छात्रों में सामाजिक आदर्शों का, गुणों का, अभिरुचियों का विकास होता है और वैयक्तिक भेदों के अनुकूल बच्चे को हम शिक्षा प्रदान कर सकते हैं। इसके बाद ही जो इंडिविजुअलिस्टिक हम शिक्षण विधियों या व्यक्तिमूलक शिक्षण विधियों की बात कर रहे थे, उसमें एक महत्वपूर्ण विधि है कंप्यूटर चालित शिक्षण अधिगम। सामाजिक अध्ययन विषयों के अध्यापक के लिए कंप्यूटर एक उपयोगी उपकरण है, जिसकी सहायता से विभिन्न सूचनाएँ और जानकारियाँ दी जा सकती हैं और छात्रों को प्रेरित किया जा सकता है और उसका उपयोग व्यक्तिगत शिक्षण के लिए किया जा सकता है। कंप्यूटर चालित जो शिक्षण अधिगम होता है, कंप्यूटर उसमें सीधे ही छात्रों को अनुदेशन देता है और उसमें निहित विषय वस्तु संबंधी प्रक्रिया सामग्री का उपयोग छात्र स्वयं ही अपनी गति और समय से कर सकता है। छात्रों का निष्पादन क्षमता को ध्यान में रखते हुए आवश्यक प्रतिपुष्टि कंप्यूटर के ही द्वारा दी जाती है। अध्यापन और अधिगम के जो प्रकार को पूरा करते समय कंप्यूटर कई प्रकार की शैक्षणिक पद्धतियों का प्रयोग करता है। जैसे कि जो कंप्यूटर चालित शिक्षण पद्धतियाँ होती हैं वो इस प्रकार से हो है कि अभ्यास पद्धति, अनुशिक्षण पद्धति, अनुरूपण पद्धति, खोज पद्धति, खेल पद्धति। तो चलिए इसके बारे में थोड़ा सा विस्तृत व्याख्या करते हैं कि जब हम बात करते हैं कि शिक्षण शिक्षार्थी केंद्रित व्यक्तिमूलक शिक्षण विधियाँ कौन सी हैं और उसमें कंप्यूटर चालित शिक्षण विधि कौन सी है, तो पहली होती है अभ्यास विधि। इसमें कंप्यूटर में कई प्रकार की अभ्यास प्रश्नावली पहले से ही होती हैं जो कि छात्र अपनी गति से करता है, फिर उनका समाधान करता है। उदाहरण स्वरूप सिंधु घाटी की सभ्यता या भूगोल में संबंधित कोई विषय या मुगल साम्राज्य या भारतीय संविधान या उससे संबंधित कोई भी चीज़ अगर हमें जानना है तो कंप्यूटर में पहले से जो पैकेज तैयार किए जाते हैं उसके द्वारा बच्चों को ये चीज़ें सिखाई जा सकती हैं। इसके बाद अनुशिक्षण पद्धति, ये अनुशिक्षण पद्धति में विभिन्न ट्यूटोरियल की सहायता से बच्चों को छोटे-छोटे चरणों में जो विषय वस्तु है उसको प्रस्तुत किया जाता है। इसके बाद होती है अनुरूपण पद्धति कि सामाजिक विज्ञान के विभिन्न विषयों को पढ़ाते समय जो मानव जीवन की कुछ ऐसी घटनाएँ हैं जिसके लिए विद्यार्थी को उस स्थान पर ले जाकर नहीं सिखाया जा सकता। उदाहरण स्वरूप यदि बच्चों को हमें सिखाना है कि ज्वालामुखी का फटना कैसा होता है या अतिवर्षा के समय क्या चीज़ें होती हैं, तो उनको हम कंप्यूटर के द्वारा उनको दिखा सकते हैं। इसके पश्चात खोज विधि, कंप्यूटर चालित शिक्षण विधि के अंतर्गत जो आता है कि बच्चा आगमन विधि ये पर ये आधारित होता है और अपनी समस्याएँ प्रस्तुत की जाती हैं, छात्र प्रयास और त्रुटि की सहायता से उनका समाधान करता है। इसके पश्चात कंप्यूटर चालित जो शिक्षण विधि है उसमें खेल पद्धति की खेल खेल में बच्चा बहुत सारी चीज़ों को सीखता है और कंप्यूटर में पहले से बनाए हुए कुछ खेल विकसित कर दिए जाते हैं जिनको कि बच्चे या जो विद्यार्थी हैं उनको प्रयोग करता है और खेल के माध्यम से विभिन्न प्रकार के कौशलों का विकास करता है। इसके बाद व्यक्तिमूलक शिक्षण विधियों की जब हम बात करते हैं तो उसमें है परियोजना कार्य। एक विद्यार्थी उन्मुख शिक्षण विधि जिसके माध्यम से छात्रों को उनके व्यक्तिपरक अंतरों में मेल खाने वाले अधिगम अनुभव प्राप्त होते हैं, इसे परियोजना प्रणाली भी कहा जाता है। परियोजना प्रणाली में विद्यार्थी को विषय का अधिक से अधिक ज्ञान प्राप्त होता है और उसे अध्ययन क्षेत्र में प्रयोग प्रयुक्त विभिन्न प्रकार की तकनीकों से की भी जानकारी मिलती है। जैसे सामाजिक विषय के कुछ उदाहरण इसमें बताए कि मान लीजिए सिंधु घाटी सभ्यता या मुगल साम्राज्य या संयुक्त राष्ट्र संघ और उसकी उपलब्धियाँ या इस तरह के कुछ जो हम विषयों को बच्चों को परियोजना कार्य देकर उनको सिखा सकते हैं, जिसमें कि वो मिलकर अपने ज्ञान को बढ़ाते हैं और उस पर कार्य करते हैं। इसके पश्चात जो व्यक्तिमूलक शिक्षण विधियाँ हैं उसमें आता है दत्त कार्य। दत्त कार्य द्वारा कक्षा की क्रियाएँ संगठित और निर्देशित होती हैं और ये शिक्षा शैक्षिक क्रियाओं को दिशा देने का मुख्य साधन होती हैं। ये कक्षा के कमरे में या उससे बाहर दूसरे दिन के कार्य की तैयारी में भी आवश्यक होता है। इसके बाद हम आते हैं कि जो विद्यार्थी केंद्रित सामाजिक विज्ञान की शिक्षण विधियाँ जो समूहोन्मुखी होती हैं, जो कि हम एक कह सकते हैं कि ग्रुप में हम समूह में कार्य कराते हैं बच्चों से, और इस अध्ययन पद्धति में जो प्रकरण में विद्यार्थी की जो भागीदारिता होती है वो बहुत ही सक्रिय होती है। इस शिक्षण विधि में विद्यार्थी एक ओर न केवल उद्दीपक अपने चारों ओर फैले हुए पर्यावरण से प्रभावित होता है, वरन दूसरी ओर उद्दीपकों को भी प्रभावित करता है, क्योंकि उद्दीपकों के निर्माण में उसकी बहुत बड़ी भूमिका होती है। तो अब देखते हैं हम कि जो समूहोन्मुखी शिक्षण विधियाँ हैं उसमें चर्चा परिचर्चा, वाद विवाद, परिसंवाद, नामित परिचर्चा, ये सारी विधियाँ आती हैं।
तो सबसे पहले बात करते हैं चर्चा परिचर्चा की, कि जो चर्चा परिचर्चा समूह आधारित शिक्षण विधि होती है, अर्थात आपस में विचारों का आदान प्रदान करना और एक प्रकार का सामूहिक बौद्धिक कार्य होता है, जो ये मानकर चलता है कि एक व्यक्ति विशेष की तुलना में कई लोगों से प्राप्त जानकारियाँ, विचारों और भावनाओं का संग्रह अधिक उपयोगी और लाभप्रद होता है। इसके बाद जो समूहोन्मुखी शिक्षण विधि है वो है वाद विवाद। वाद विवाद ये एक ऐसी शिक्षण विधि है जिसके द्वारा विद्यार्थियों में तर्क शक्ति बढ़ती है और कथन की पुष्टि में जो प्रमाण दिए जाते हैं उन्हें तर्क की कसौटी पर कसने का कौशल प्राप्त होता है। उदाहरण के लिए सामाजिक अध्ययन से संबंधित कुछ विषय ऐसे हैं जिनको कि वाद विवाद प्रतियोगिताएं करवाकर विषय को बहुत अच्छी तरह से समझाया जा सकता है, जैसे संसदीय शासन प्रणाली या ब्रिटिश शासन प्रणाली वरदान थी कि अभिशाप थी, या पूंजीवादी अर्थव्यवस्था, इस तरह के विषयों को लेकर हम वाद विवाद कराकर बच्चों को ज्ञान प्रदान कर सकते हैं। इसके पश्चात समूहोन्मुखी शिक्षण विधियों के अंतर्गत आता है परिसंवाद, यानी सामाजिक विज्ञान के विभिन्न प्रकरणों का प्रकरणों का अध्ययन करते समय इस विधि का बहुत उपयोग किया जाता है। जैसे कि उदाहरण स्वरूप हम कह सकते हैं कि महावीर जैन और उनके विचार, भारत में सहकारिता आंदोलन, इस तरह के कुछ विषयों को लेकर बहुत अच्छे से इस विधि का प्रयोग किया जा सकता है। इसके बाद समूहोन्मुखी शिक्षण विधियों में आता है विचारावेश। ये विद्यार्थियों की सृजनात्मक योग्यताओं के विकास में बहुत उपयोगी होती है। अध्यापक जिस प्रकार का समाधान विद्यार्थियों के समक्ष प्रस्तुत करना चाहता है वह उसी प्रकार की समस्या विद्यार्थियों के सामने प्रस्तुत करता है। उदाहरण स्वरूप रेडियो पर यदि कि, कोई विषय विद्यार्थी सुनते हैं तो उनको समय बता दिया जाता है कि आप रेडियो पे इस कार्यक्रम को सुनिए और उसके पश्चात जब दूसरे दिन कक्षा में आएंगे तो उस पर एक व्याख्या करेंगे, उस पर बातचीत करेंगे। इस प्रकार से एक विषय को लेकर पूरे कक्षा को उस विषय पर एक अच्छा ज्ञान प्रदान किया जा सकता है। इसके अतिरिक्त कुछ और भी विधियां होती हैं जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण हैं सामाजिक विज्ञान के अध्यापन के लिए, जैसे क्षेत्र कार्य हो गया कि सामाजिक अध्ययन के शिक्षण में क्षेत्र कार्य का एक महत्वपूर्ण पद्धति है जो कि वास्तविक जगत में ले जाकर विद्यार्थियों को हम ज्ञान इसके द्वारा देते हैं। इसके बाद कहानी विधि, जैसे इतिहास के कुछ बहुत अच्छे विषयों को समझाने के लिए इस विधि का प्रयोग किया जाता है, क्योंकि छोटे बच्चे जो होते हैं कहानी सुनने के लिए लालायित रहते हैं, तो किसी भी विधि को और अच्छा या किसी विषय को बहुत ही रोचक बनाना है तो इस विधि का प्रयोग किया जाना चाहिए।
इसके अतिरिक्त सामाजिक विज्ञान में अभिनय विधि, जो कि बहुत महत्वपूर्ण होती है कि हमें अगर बच्चों को छोटा सा कोई दृश्य समझाना है, दिखाना है कि मान लीजिए गांव में पंचायत का क्या दृश्य होता है, तो कुछ बच्चों से उसका अभिनय करवाकर हम उस विषय का ज्ञान दे सकते हैं। सामाजिक अध्ययन के अध्यापन में जो अभिनय विधि है प्राथमिक स्तर पर बहुत ही उपयोगी होती है, बहुत ही अच्छी होती है। इस प्रकार से जो संवाद लिखे जाते हैं तो बच्चे लिखना भी सीखते हैं और उस विषय को बहुत अच्छे से ग्राह्य भी बना सकते हैं। इसके पश्चात एक इकाई विधि, ये एक निर्देशात्मक युक्ति होती है जो छात्रों को संवेद रूप से ज्ञान प्रदान करती है। तो इस तरह से आपने देखा कि हमने आज सामाजिक विज्ञान को के जो विभिन्न उपागम हैं, जो शिक्षण विधियां हैं, उनको कैसे पढ़ा जाए, पढ़ाया जाए, उसके विषय में चर्चा की। धन्यवाद।